आज हम क्लास 2nd का चैप्टर 3rd पड़ेंगे एडियस में हमारा चैप्टर 3rd है How Food I Eat जो बोजन खाता हूं इसमें क्या है इस लेसन में बताया गए कि बोजन के परकार कुन से है बोजन में कहां से मिलता है बोजन हमारे स्रीन में क्या क्या वादिया बोजन की है यह सब के इस लेसन में पढ़ेंगे Learning Better हम क्या है स्टेट से सीखेंगे Importance of Food बोजन का महलत There are many types of food items which help our body in different ways Because there are many types of food items यह जो क्या है बोजन बोजन के अलग अलग परकार होते है विच अलग जो की साइटा करते है और body in different ways अलग अलग तरीकों से अलग तरीकों से साइटा करते है बोजन के अलग परकार होते हैं जो अलग अलग तरीकों से साइटा करते हैं Some of them give us energy to do different type of work यह क्या है जो बोजन है हमें कुछ बोजन तो क्या है हमें अलग लग काम करने में अनर्जी देते हैं Other food items help us to grow और अन्य food अनर्जी देते हैं और कुछ food जो है वो हमें grow बढ़ने में हमारी अनर्जी देते हैं Some also protect us from falling ill And help us to fight, sorry, and help us to fight देखो कुछ some also protect कुछ साइथा करते हैं हमारा बचाप करते हैं Falling ill, बिमारियों से कुछ कहा है हमारे सरीर को बिमारियों से बचाते हैं And help us fight disease और कुछ बिमारियों से लड़ने में हमारी साइथा करते हैं Different source of food यह कहा है बचाप की अलग लगर source होते हैं We depend on plants and animals for our food lives बचाप की हमारे जोजोरों पर हमें किस पर लिपर होती है plants and animals पर वो हमारा बचाप प्लाट्स और animals कर डिपेंड करता है Plants give us food items such as fruits, vegetables grains, eggs and pulses Plants give us देते है food बोजन के खाने की चीज़े है वो पोदों से पराप्त होती है जैसे fruits, फल, vegetable, सबजी, grains, अनाज और pulses डाले यह समर में पोदों से पराप्त होती है Animals provide us with milk, meat and eggs और जो animals से प्राप्त होते है Animals नहीं क्या देते है Milk, dood, meat, mask फुस्कूर से हमी क्यान के बताई animals से Milk, dood, meat, mask eggs, अन्डे यह हमी किस से प्राप्त होते है Animals से जो को different eating habits बोजन खाने के अलगलग आधिते पहला point है There are some people who do not eat meat, fish and chicken There are some people कुछ लोग, क्या कुछ लोग होते हैं वो क्या नहीं खाते हैं? खाते नहीं है Meat, mask, fish and chicken यह सब नहीं खाते हैं They are known as vegetarian जो जाने चाते है Vegetarian सब पहारी जो लोग क्या नहीं खाते हैं? मास, fish and chicken नहीं खाते हैं उन्हों को क्या बोला जाता है? Vegetarian Those people who hate fish, meat and chicken are called non-vegetarian Those people और जो कुछ लोग हैं वो क्या खाते हैं? Fish, meat and chicken Chicken खाते हैं, mask खाते हैं उन्हों को क्या बोला जाता है? Non-vegetarian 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 होता है मासाहरी जो नोग क्या खाते हैं? Fish, meat and chicken खाते हैं उन्हों को मासाहरी बोला जाता है और जो यह मास पचली ना खाके प्रक्रूट, सब्जी, पर्सेज खाते हैं उन्हों को vegetarian खेकर यह साथका आ रही Kinds of food बोजन के अलगलग परकार There are three kinds of food बोजन तीन परकार के होते हैं Energy giving Energy giving Food Body building Food Hand Protective Food जो हमें energy दिनता है जो हमें Energy देता है एक एसा food होता है Body building food जो हमारे body को शीर को बनाता है एक एसा food होता है तीसरा हमों से Protective food जो हमारे स्रीर की विमारियों से रक्षे करता है यह दिन परकार के बोजन होते है आगे है Food items पुट आइटम वेड, राइस, तुगर, एंड बटर गिवर अनर्जी, वो बोजन जो ये बोजन है ना, पोटेटो, आलू, वेड, गेवू, राइस, चाबर, सुगर, चिमी, बटर, ये हमें ये सारा बोजन रूमें कहा लेते हैं, अनर्जी, अनर्जी कहते हैं, दे आपोर्ड एंर्जी कि इन्हें बोला जाता है अनर्जी वी बेन फूड, एनर्जी देने वाला भोजन, फूड आइटम्स, लाइक मीट, मिस, एड्स, फल्टेज, एंड मिल्क, बुड और बोnds एड़ मसल्स मीट, फीज, एड़, फसेथ एड़ यह वोजИन क्या हैं । यह जो पोजिन के आइक्एम यह हमें हमारे सरीर को बनाते हैं हमारे सरीर के जो बोंड और बसेज हमको मजबूत करते हैं अब इस पुट आइटम अल्सो हेलप अस्टू ग्रोप और जो यह एक्स, मेट, फिस यह बर्सेज यह जो भोजन है यह क्या प्रती है यह जो आइटम में खाने के इनसे हमारी जो ग्रोफ है वो बढ़ती है इन्हें बोला जाता है body building foods, food items that protect us from falling ill are called protective foods, और जो बोजन लेए, ये मरे सरीर को बचाते है, falling ill, बीमार होने से बचाते है, जो बोजन मरे सरीर को बिमार होने से बचाते है, और जो बोजन बोला जाता है, प्रोटेक्टिव फूड, they also heal us when we get injured, ये जो बोजन है, प्रोटेक्टिव फूड जो अमारे सरीर को बचाते है, वो बोजन क्या करता है, heals, ठीक करता है, प्रोटेक्टिव फूड, ये प्रोटेक्टिव फूड में आते है, अब मैंने जितना आपको lesson पढ़ाया है, तिसरा lesson उसके आपको reading करनी है, और अच्छे से पढ़ लेना जो spelling नहीं आती है, वो अपनी notebook में लिखके learn करनी है, झाल करता है, और अपको चूड एम में आती है, तो जा हूश प्रोटेक्टिव जड़ाया है, जा हूश जा है, तो आती है, उपनी है, तो नहीं करता है, अच्छे से घ्रचे संपट्टिव जए और फंटीछिव प्रोटीव दूड़ादीव